Hello everyone, welcome back to the channel. So इस वीडियो में बात करेंगे सी एस एग्ज़ाम्स के होने की Possibilities के बारे में। तो काफ़ी सारे सी एस स्टूडेंट्स को day by day day by day doubt आ रही कि क्या C A C S examinations possible है, जो कि 18 अगस्त से शेड्यूल्ड है, जो कि 18 अगस्त से स्टार्ट होने वाले हैं। सो, जैसा कि आपको पता है कि पहले आप अपने माइंड में ये बात सेट कर लीजिए कि ICSI कोई भी डिसीज़न स्टूडेंट्स के अगेंस्ट में नहीं लेगा। अगर उस टाइम सिचुएशन होगी एग्जामिनेशंस को कंडक्ट करवाने के लिए तो ऑब्वियसली वो एग्जामिनेशंस को कंडक्ट करवाएगा, और नहीं होंगी तो ऑब्वियसली वो एग्जामिनेशंस को कैंसिल कर देगा। अब एज़ पर जो आपको दिख रही है प्रेजेंट सिचुएशन, इसमें डे बाय डे केसेस आने में लगे पड़े हैं। ऑब्वियसली बात है वो चीज़ें एग्जामिनेशंस के हैपनिंग में इम्पैक्ट तो डालेंगी ही डालेंगी। ICSI को भी प्रॉब्लम होगी एमएचए से अप्रूवल, स्टेट वाइज अप्रूवल, जहाँ पर भी सेंटर्स है वहाँ पर एग्ज़ाम्स कंडक्ट करवाने का अप्रूवल, उसमें भी उनका अप्रूवल लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स तो उनकी आएंगी ही आएंगी। तो उस वजह से भी आपके एग्जामिनेशंस कैंसिल हो जाएंगे इसी रीजंस की वजह से। ऑब्वियसली कोई नहीं चाहता कि एग्जामिनेशंस कैंसिल हो, लेकिन जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो ऑब्वियसली किसी के कंट्रोल में नहीं है। सो उसको ध्यान में रखते हुए जैसा कि आप देख सकते हैं कि सी ए इंस्टीट्यूट भी एग्जामिनेशंस को कि हर Possibilities में कंडक्ट करवाना चाहता था, लेकिन एट द एंड एमएचए की approval, state wise approval, examinations को कंडक्ट करवाने के, के लिए वो फिजिबल इन्वायरमेंट नहीं था, तो उनको एग्जामिनेशंस को कैंसिल करना पड़ा। अब हम बात करेंगे, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट हो रहा है कि इंस्टीट्यूट अनाउंसमेंट रिलीज़ क्यों नहीं कर रहा, अनाउंसमेंट कब रिलीज़ करेगा। सो एज़ पर कोई इसकी स्पेसिफिक डेट्स नहीं हो सकती है। अगर आप प्रीवियस अनाउंसमेंट की भी बात करेंगे, जो फर्दर पोस्टपोनमेंट की अनाउंसमेंट थी जो 13 जून को निकली थी, तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके एग्जामिनेशन होने थे 6 जुलाई से लेके 16 जुलाई के बीच में, और इंस्टीट्यूट ने जो अनाउंसमेंट है वो लेस देन अ मंथ में रिलीज़ करी थी। इसका मतलब अगर आपके एग्जामिनेशन अभी 18 अगस्त से होने हैं तो मोस्ट प्रोबेबली आपकी जो अनाउंसमेंट है वो 18 अगस्त के बाद आए, हो सकता है 18 अगस्त से पहले भी आ जाए। सबसे अच्छा तो यही रहेगा कि एट, इसी वीक में जो अपकमिंग वीक आ रहा है ये इसी में आ जाए, इस वाली वीक में आ जाए, या तो फिर नेक्स्ट वीक में 18, जैसे 18 अगस्त के बाद उसमें रिलीज़ हो जाए।
Max to max next week तक तो कम से कम अनाउंसमेंट रिलीज़ हो जानी चाहिए। कोई स्पेसिफिक डेट मैं बोल नहीं सकता इसके रिगार्डिंग में कि कब हो, पर हाँ max to max next week से नेक्स्ट वीक तक तो अनाउंसमेंट रिलीज हो, हो जानी चाहिए। और आप ICSI में ट्रस्ट ली ट्रस्ट बना के रखिए, वो जो भी डिसीजन लेंगे आपके इंटरेस्ट में लेंगी। एग्जामिनेशन ऑब्वियसली कंडक्ट करवाने का फीजिबल सिचुएशन नहीं होंगी तो एग्जामिनेशन को उनको कैंसिल ही करना पड़ेगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछेंगे कि, कि क्या इंस्टीट्यूट एग्जामिनेशन को फर्दर पोस्टपोनमेंट नहीं कर सकती, तो इंस्टीट्यूट ने आपको पता ही है कि जब एग्जामिनेशंस को फर्दर पोस्टपोन किया था 18 जुलाई के लिए, जब 13 जून की ये अनाउंसमेंट है, तो उन्होंने बाद में ऑप्ट आउट स्कीम भी रिलीज़ करी थी और उसमें साफ साफ स्टूडेंट्स को बोला था जो भी स्टूडेंट्स अभी एग्जामिनेशन नहीं देना चाहता 18 अगस्त से, वो दिसंबर वाले में अपने आप को शिफ्ट करा सकता है। तो इससे साफ साफ पता चल जाता है कि जो आपके एग्जामिनेशन होंगे वो फिर दिसंबर में ही होंगे। ऐसा नहीं है कि इंस्टीट्यूट उन स्टूडेंट्स जिन्होंने ऑप्ट आउट नहीं करा उनके एग्जामिनेशन सितंबर, अक्टूबर, नवंबर के मंथ में वो कंडक्ट करवाएंगी। वो आपकी फिर दिसंबर ही एग्जामिनेशन साइकिल में ही आपको वो मर्ज कर देंगे उन स्टूडेंट्स के साथ। सो, आप अननेसेसरीली अपने माइंड में एंग्जाइटी, कन्फ्यूजन ना क्रिएट करिए, अननेसेसरी न्यूज़ ना देखिए कि रोज़ डेली कितने केसेस बढ़ रहे हैं, क्योंकि उस वजह से भी आपके माइंड में नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है और आप अपनी स्टडीज़ में भी फोकस नहीं कर पा रहे। आप जितनी स्टडीज़ कर सकते हैं आप उतनी स्टडीज़ करिए, जितना भी आप पढ़ सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपको बहुत ज़्यादा लॉन्ग आवर्स पढ़ना, जितना आप पढ़ सकते हैं आप उतना पढ़िए और बाकी टाइम आप अपना केयर रखिए और अपनी फैमिली का केयर रखिए, बस, और कुछ नहीं। और एग्ज़ामिनेशन आपको भी पता है पॉसिबल है नहीं है, बस आप अपनी स्टडीज़ में फोकस करिए जितना आप कर सकते हैं और अननेसेसरीली न्यूज़ को ना देखिए कि रोज़ कितने केसेस बढ़ रहे हैं, इससे क्या एग्जामिनेशन होगा नहीं होगा, क्योंकि वो आपके माइंड में नेगेटिव इम्पैक्ट ही डालेगा, आपकी स्टडीज़ में इम्पैक्ट डालेगा और बस आप इसकी वजह से आपके माइंड में कन्फ्यूजन, एंग्जाइटी क्रिएट होती रहेंगी, एक फेयर भी क्रिएट होता रहेगा इसके रिगार्डिंग में। सो होप करता हूँ कि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। Thank you so much for watching the video.